वारानसी में शनिवार को प्रधानमंत्री नरेंग्र मोधी के रोजशो को लेकर चिनाव आयोग ने कड़ा रुख दिखाते हुए डीम से रिपोर्ट मानगी है। चुनाव आयोग ने वारान असी के डीम से पूछा है कि क्या मोडी के रोजशो के लिए पहले से इजाज़त ली गई थी। उत्तर प्रदेश विधान सभा चुनाव के आखिरी चरंग से पहले प्रधान मंत्री मोडी ने बनारस में रोजशो किया। विरोधी बलो ने चुनाव आयोग से शिकायत कर कहा था कि प्रधान मंत्री मोडी की रैली के पहले स्थानिय प्रशासंद से आवश्यक मंजूरी नहीं ली गई थी। कॉंग्रेस ने प्येम मोडी के कार्यक्रम की आलेचना करते हुए कहा है कि इस कार्यक्रम की अनुमती नहीं ली गई थी। वहीं समाजवादी पार्टी में भी प्रधान मंत्री मोडी की रैली को लेकर बीजेपी पर निशाना साधा है। सपा के राश्ट्रिय प्रवक्ता राजे इंद्र चौधरी ने कहा, प्येम मोडी के बनारस हिंदू विश्व विद्याले से काशी विश्वनात का रोडशो आचार सोहिता का खुला उलंगन है। उन्हों ने कहा, दूजे इतनी मर्यादाओं का फालन नहीं करना चाहती। वह समगैधान इखकों का बिरु पहेग कर रही है।